Hello students, how are you all? Hope so all of you are fine at your home. देखो, मैं आपको आज एक मैथ्स की एक ट्रिक और सिखाने जा रहा हूँ। जैसे कि आप चैप्टर पढ़ रहे हैं स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट, तो इसमें हमें किसी नंबर का स्क्वायर करने की ज़रूरत होती है। तो हम यहाँ पर जो मैंने आपको अपने प्रीवियस वीडियो में बताया था कि किसी नंबर का स्क्वायर करना है, तो स्क्वायर करते समय मैंने बताया था कि जिसकी एंडिंग डिजिट फाइव हो, जैसे कोई नंबर था सपोज करो थर्टी फाइव है, तो उसके लिए मैंने आपको क्या बताया था कि फाइव का स्क्वायर कर दो और थ्री का नेक्स्ट नंबर क्या है फोर, तो थ्री फोर द ट्वेल्व, तो इसका ये हो जाता ट्वेल्व हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। लेकिन ये तो सिर्फ उसके लिए एप्लीकेबल था कि जिसमें एंडिंग डिजिट फाइव हो, जैसे fifteen, twenty five, thirty five, forty five, fifty five, sixty five, seventy five, ninety five, one hundred five, one one five, ये रूल उसके लिए एप्लीकेबल था। लेकिन अब मैं आपको एक ट्रिक और बताने जा रहा हूँ। ये ट्रिक बहुत ही ईजी है। इसमें क्या है कि इस ट्रिक में आपको मैं ये बताऊंगा कि जो वन से लेकर हंड्रेड तक नंबर है ना, वन से लेकर हंड्रेड तक, मतलब स्क्वायर करना है, एक से लेकर सौ तक किसी भी नंबर का स्क्वायर कर सकते हो आप, और विद इन फिफ्टीन सेकेंड से भी पहले पहले कर सकते हो। बस एक बार अगर आपको अच्छे से प्रैक्टिस हो गई तो प्रैक्टिस होने के बाद में आप उसको बहुत क्विकली फास्ट कर दोगे। देखो फॉर एग्जाम्पल कि just I am taking a one number twenty six. देखो एक नंबर ट्वेंटी सिक्स लिया, तो हम क्या करते हैं इसमें सिक्स का स्क्वायर किया तो सिक्स का स्क्वायर कितना आ गया थर्टी सिक्स, क्लियर। टू का स्क्वायर किया तो टू का स्क्वायर कितना होता है फोर, लेकिन इसको हम फोर नहीं लिखेंगे, हम लिखेंगे इसको जीरो फोर, क्योंकि इसे जो लिखेंगे ना टू डिजिट में लिखना है। कितनी डिजिट में लिखना है, टू डिजिट में। तो सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स तो ऑलरेडी टू डिजिट में था ही। अब क्या करेंगे, टू का स्क्वायर लिख लिया और सिक्स का स्क्वायर लिख लिया। अब क्या करेंगे, इन तीनों नंबर्स को मल्टीप्लाई करो। किस किस को, नंबर है एक टू सिक्स, भाई ट्वेंटी सिक्स और टू सिक्स हो गया, और पावर को, तो मतलब कौन कौन से नंबर हो गए टू सिक्स और पावर, ठीक है। कितना आ गया six to the twelve to the twenty four, ये आपका ट्वेंटी फोर आ गया, ठीक है। अब करना क्या है, जो कॉर्नर वाला सिक्स है उसको तो हम यहाँ लिख लेंगे, लिख लिया। जो थ्री बचा, थ्री को प्लस कर देंगे हम फोर में, तो फोर और थ्री कितना हो गया सेवन। अब जो टू बचा इसको नेक्स्ट डिजिट में प्लस कर देंगे इधर, तो कितना हो जाएगा फोर और टू सिक्स, तो इसका स्क्वायर कितना आ जाएगा सिक्स सेवेंटी सिक्स। देखो कितना ईजी है। और अगर आप चाहो, देखो मैं एक एग्जाम्पल और लेता हूँ आपके सामने, वो और एग्जाम्पल थोड़ा और ईजी है, उससे आपको और क्लियर होगा। जैसे आपने स्क्वायर करना है फोर्टी फाइव का, देखो ये नंबर है आपका फोर्टी फाइव, क्लियर। अब देखो इसमें क्या किया हमने, फाइव का स्क्वायर कर दिया इधर ट्वेंटी फाइव, और फोर का स्क्वायर कर दिया कितना सिक्सटीन, क्लियर। अब क्या करेंगे, अब देखो फोर का स्क्वायर सिक्सटीन हो गया और फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव। अब फोर और फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे और पावर को, तो देखो जल्दी फटाफट मल्टीप्लाई करो, four five the twenty and two the forty, ये बीच में मैंने फोर्टी लिख दिया, क्लियर। अब ये कॉर्नर वाला नंबर यहाँ लिख दिया फाइव, ठीक, अब क्या करेंगे, जो टू बचा है यहाँ पर, इसको हम इस वाली जीरो में प्लस करेंगे, तो कितना आ गया प्लस करके टू। अब फोर बचा, अब फोर को इधर प्लस कर देंगे, सिक्स में नहीं, हम इधर पूरे नंबर में प्लस करेंगे, तो कितना आ गया प्लस करके सिक्सटीन एंड फोर ट्वेंटी। देखो हो गया नहीं हो गया, देखो कितनी जल्दी हो गया। ऐसे ही देखो आप सिक्सटी सेवन का स्क्वायर कर सकते हो। देखो सिक्सटी सेवन का स्क्वायर कैसे करोगे, ये सिक्सटी सेवन का स्क्वायर है, इसमें क्या करेंगे, देखो सेवन का स्क्वायर कितना आ गया फोर्टी नाइन, और सिक्स का स्क्वायर कितना आ गया देखो यहाँ पर थर्टी सिक्स। अब सिक्स इंटू सेवन कितना हो गया, भाई देखो six into seven into two, two कहाँ से आया, पावर वाला, तो देखो six seven the forty two and forty two to the eighty four, ये आ गया आपका एटी फोर। अब वही सेम वे, ये जो कॉर्नर वाला नंबर होता है नाइन, वो आपका यहाँ आ जाएगा। क्लियर। अब फोर बचा है, अब इस फोर को हम नेक्स्ट इधर इस फोर में प्लस कर देंगे, बिल्कुल नेक्स्ट वाले में। फोर और फोर कितना हो गया एट। अब ये जो एट बचा, एट को इधर जो पूरे थर्टी सिक्स है इसमें प्लस कर देंगे, थर्टी सिक्स और एट कितना हो गया फोर्टी फोर, इसका सिक्सटी सेवन का स्क्वायर कितना आ गया डबल फोर एट नाइन। तो उम्मीद कर रहा हूँ आपको समझ में आ रहा होगा। एक और देख लो, वन मोर एग्जाम्पल टेक। अब देखो इसमें क्या दिया हुआ है आपको कि जो इसमें दिया हुआ है आपको थर्टी टू का स्क्वायर करना है, तो आप थर्टी टू के स्क्वायर को कैसे करेंगे, देखो ये है थर्टी टू का स्क्वायर। देखो सबसे पहले टू का स्क्वायर किया इधर कितना आ गया फोर, थ्री का स्क्वायर किया कितना आ गया नाइन। तो मैंने आपको बताया था टू डिजिट में लिखना है, तो टू का स्क्वायर कितना हो गया फोर, तो फोर का क्या लिखेंगे हम जीरो फोर, थ्री का स्क्वायर जीरो नाइन। अब वही थ्री टू दा, भाई देखो थ्री है टू है और पावर है टू, तो कितना आ गया थ्री टू the six to the twelve. अब लास्ट वाला नंबर देखो यहाँ आ गया आपका, और टू को जीरो में प्लस किया तो टू आ गया, और वन को नाइन में प्लस किया तो टेन आ गया। थर्टी टू का स्क्वायर कितना हो गया वन जीरो टू फोर। आप इस मेथड से वन से लेकर हंड्रेड तक कोई सा भी नंबर ले लो और आप उसे फटाफट फाइंड आउट कर सकते हो। फॉर एग्जांपल देखो मैं एक नंबर और लेकर दिखा रहा हूँ आपको स्क्रीन पर। देखो आपको स्क्रीन पर एक नंबर और ले रहा हूँ मैं, ये नंबर लिया मैंने यहाँ पर, देखो 85 लिया। सपोज करो 85 का स्क्वायर करना है आपको, तो 85 का स्क्वायर करेंगे तो 5 का स्क्वायर लिख लो, कितना हो जाएगा 25, 8 का स्क्वायर कर लो कितना हो जाएगा 64। देखो मैं कलर चेंज कर देता हूँ आपके लिए, जिससे कि आपको थोड़ा सा ईजी रहेगा। और ये आपको 8 का स्क्वायर तो देखो 64 आ चुका है और 5 का स्क्वायर 25 आ चुका है। अब इनकी मल्टीप्लाई किसकी, 8 5 और 2 की मल्टीप्लाई, यही तो बताया था मैंने, 8 5 और 2 पावर, तो 8 5 the forty, forty two the eighty, ये आ गया। क्लियर। अब देखो अब क्या करेंगे, ये जो मल्टीप्लाई इसकी आ गई तो अब नंबर क्या बनेगा, भाई देखो नंबर बनेगा इसका, भाई जो इसका नंबर आएगा देखो 5 तो ये आ गया आपका ये वाला। क्लियर। अब क्या करेंगे भाई, बीच में क्या था आपका नंबर, बीच में 80 था ना आपका, 5 तो कॉर्नर और 2 को इसमें प्लस कर दो जीरो में, तो कितना आ गया टू फाइव। अब 64 है इधर दोनों नंबर, तो 64 में 8 प्लस कर दो तो कितना आ गया 64 एंड 8 कितना हो गया 72। इसका मतलब कितना आ गया ये 7225। उम्मीद करता हूँ आप सभी को समझ में आया होगा और आप भी इसको फटाफट निकाल सकते हैं बहुत ईजिली, और आप प्रैक्टिस करके देखो। Thank you very much. और आप एक बार प्रैक्टिस करोगे तो 100% आप भी एक से लेकर के 100 तक का स्क्वायर बहुत ईजिली कैलकुलेट कर सकते हो।